धंतेरस का ये प्यारा सा त्योहार आपके जीवन मिलाए खुश्यां अपार माता लक्ष्मी विराजे आपके द्वार सभी कामना आपकी करेश्विकार दिवाली के महपर्व का अगाज धंतेरस से होता है दिवाली से दो दिन पहले धंतेरस पढ़ता है हिंदू पंचांग के अनुसार बात करें धंतेरस की तो धंतेरस का त्योहार हर साल कार्तिक मास की त्रयोच्छी पर पड़ता है इस साल 29 अक्टूबर को धंतेरस का पावन पर्व मनाय जाएगा धंतेरस को धंत्रयोच्छी के नाम से भी जाना जाता है धन्तेरस के दिन मगवान धन्वंत्री की पूजा की जाती है इस दिन माता लक्ष्मी और कुबेर की भी पूजा की जाती है धन्तेरस के पावन पर्व में सोना चांदी लेने की परंपरा भी है इस दिन बर्तन भी खरीदने चाहिए इस दिन खरीदारी करना बेहद ही शुब माना जाता है आपको बता दें कि धंतेरस की पूजा का शुब मूरत 29 अक्टुबर को श्याम 6 बज कर 31 मिनट से शुरू होकर रात 8 बज कर 31 मिनट तक रहेगा इस दिन त्रिपुशकर योग, इंद्र योग, वेदृत्ती योग, उत्रापालगुनी और हस्नक्षत्र का महसयोग बन रहा है ये दिपावली आपके लिए बेहद खास हो सकती है आपको बता दें धंतेरस के दिन ज़ाडु खरीदना शुब माना जाता है इसके अलावा इस दिन मंदिर में या किसी जरूरत मन को ज़ाडु दान किया जा सकता है मान्यता है कि इससे मालक्षमी प्रसन होती है धंतेरस पर सोना, चांदी, तांपी की धांथों को खरीदना शुब माना जाता है दरसल ये सभी वस्वी मातलक्षमी को अधिक प्रिय है ऐसे में इनकी खरीदारी करने से घर परिवार में सुक, सम्रिध्धी और सकारात्मक उर्चा का वास होता है इसके अलावा आर्थिक रूप से सशक्त बनने के लिए आपको इन चीजों की खरीदारी करना बेहद लाबकारी साबित होगा